दुनिया में कौन सा पक्षी है जो सुन्दर नहीं होता है इस प्रश्ण का उत्तर कोई नहीं दे सकता है क्योंकि इस दुनिया में सभी पक्षी सुन्दर होते हैं हाला कि कुछ ऐसे पक्षीयों की प्रजातियां है जिनमें कुछ विश्यस्ताय होती है इनी रंगीन यह विष्व प्रसिद्ध होते हैं तो आई ए जानते हैं ऐसे ही सुन्दर 15 पक्षियों के बारे में नम्बर वन विल्स और आप परड़ाइज यह सबसे अजीब पक्षियों में शेख है फिर भी यह सुन्दर पक्षियों की गिंती में आते हैं जिसे आपने कभी नहीं देखा होगा इंडोनेश्या के घने जंगलों में पाय जाने वाले इन पक्षियों को पैचानना मुस्किल हो जाता है लेकिन एक बार देखने के बाद आपकी सांसे रुख जाएंगी नमबर टू, बोहेमियन वैक्सविंग यह एक मध्यमाकार का पक्षि है जो एक सौंग बर्ड है ज़्यादा सरंगीन नहीं होते हैं यह पूर्णता बुरे रंग के होते हैं क्योंकि इनके पंखों का किनारा सफेद और पिले रंग का होता है यह अपने सीर की सुंदरता की वज़े से सुंदर और अकार्शक लगते हैं इसलिए यह दुनिया की सबसे खुबसूरत पक्षियों में शामिल है नमबर थ्री, वूट डग वूट डग को कैरोरिना डग भी खहते हैं वूट डग सायद दुनिया का सबसे रंगीन जल पक्षि है इसकी सुंदरता का अंदाजा फोटो देखकर लगाए जा सकता है अर वूट डग मादा वूट डग की अपेक्छा जादा सुंदर और रंगीन दिखाई देते हैं नमबर फोर, हैसंत मकाव या दुनिया की तोतों की सबी प्रजातियों में सबसे बड़ा है इसके अकर्शन का कारण इसके इस उपसूरत नीले बंग है इसलिए इसे ब्लू मगाव भी कहते हैं साथ ही इसकी चोंच और आँखों के पास पिला रंग इसकी सुंदरता को निखारता है नमबर फाइब गॉल्डियन फिंच या आस्ट्रेली पक्षी इतना सुंदर होता है कि इसे देखने के बाद आँखों पर विश्वास करना असंभाव सा लगता है गॉल्डियन फिंच के सरीर पर इतने रंग होते हैं कि इसे रेंबो फिंच भी कहते हैं गॉल्डियन फिंच सभी पालतू पक्षियों की प्रजातियों में सबसे सुंदर होते हैं नमबर सेक्स तुराकोज यह रंगीन इंदर धनुश्री और फल खाने वाले पक्षी हैं जो अफ्रीका के सवाना में सदा बहार वन में पाय जाते हैं इस मनमुहक पक्षी की 18 प्रजातिया हैं जो लाल पिले हरे निले भूरे कई रंगों में होते हैं नमबर सेवन कील बिल्ड टुकैन कील बिल्ड टुकैन यह दुनिया में सबसे अद्भूत चोंच वाला पक्षी है इसकी लंबी चोंच के कारण यह दुनिया में पसुरत पक्षियों में शामिल है यह बेलिस का राश्टी पक्षी है नमबर 8 ब्लू जे ब्लू जे को दुनिया के एक पसुरत पक्षियों में से एक माना जाता है इसका रंग ग्रे और ब्लू होने के कारण इसे ब्लू जे कहा जाता है ये पूर्वा और मत्य उत्री अमेरिका की जंगलों में पाय जाता है इसके अलावा इसे कानाडा में भी देखा जा सकता है ब्लू जे के अद्बुत निले रंग, सफेद और काले रंग के होते हैं यह पक्षियन ने प्रजातियों की आवाज की रखल भी कर सकते हैं गोल्डन फिशेंट अपने सुनहरे रंग के लिए प्रसिद्ध है प्रकृति में हमें इतना सुनहरा रंग देखने को कहीं नहीं मिलता है गोल्डन फिन्स मूल रूप से चीन में पाय जाता है यह ज़्यादा उड़ना पसंद नहीं करते हैं यह दोड़ना पसंद करते हैं इसे प्रित्वी के सबसे खुबसूरत पक्षियों में से एक मान जाता है रंबो लॉरिकेट औस्टिल्या में पाय जाने वाले देगी प्रजाती है यह दिकतर वर्षामन तर्टी जाडियों और वुड लेंच छेत्रों में पाय जाते हैं इसके पंक चमकदार और अकर्शित होते हैं नमबर 11 पीकॉक मोर भारत का राश्टी पक्षी है मोर की पूच के सांदार पंक इस दुनिया का सबसे सुन्दर पक्षियों बनाते हैं विस्व में जितनी भी प्रजातिया हैं इसमें सबसे बड़े पंक मोर के हैं इसे ब्लैक बैट किंग फिशर भी कहते हैं इसके पंक रंगीन और जंकीले होते हैं किंग फिशर अपनी खुबसूरत गती से मचली पकड़ने के सांद सांद भी अपनी खुबसूरत बनावट के लिए भी जाने जाते हैं यह दक्षिंट पूर्व एश्यक के अधिकांस हिस्सों में पाय जाते हैं यह एक पॉकेट राइस पक्षी है नमबर थर्टीन हमिंग बर्ड यह अमेरिका में मुल्रूप से पाय जाते हैं इसकी लगभग 360 प्रजातिया है पंको का फनफडाने की अवाज इतनी तेज होती है कि मनुष्य भी इसे आसानी से सुन सकते हैं हमिंग बर्ड सभी रंगों में आते हैं नमबर फोर्टीन अट्लांटिक पफिन यह एक छोटा समुदरी पक्षी है यह संयुक्त राज्य अमेरिका और पूर्वी कनाडा के तट पर पाय जाता है इसका उपर ही भाग काला और पेट और छाती सफेद होती है जो एक पेंग्वीन की जैसे दिखते हैं यह बहुत रंगीन होते हैं अटलांटिक पफिन अपना अधिकांस जीवन समुदरी टट पर पिताते हैं यह दुनिया में सबसे ज़्यादा पहचाने जाने वाला पक्षी है चमकदार लाल गुलाबी रंगे पंक के कारण पक्षियों में इसे खास माना जाता है दुनिया में फ्लेमिंगों की छे अलग-अलग प्रजातिय हैं वे अंटार कटिका को छोड़कर हर महादिविप में पाय जाते हैं